सोशल मीडिया पर जैन समाज के सबसे लोका प्रिया जैने नियूस चैनल महालक्षमी को दश में कल भी दश मी हैं दो दश मी हैं क्योंकि चतुर दशी रवीवार को और फिर आमामस सोंबार को पर हां साधर जैन करते हैं आज की शुरुआत पहला को दिखाया तरह कहते हैं कब भूमी पर उनके पर यह मक्सी तीर से थोड़ा पंदर किलमेटर आगेत हुए दर्शन गिरी तीर्थ बहुत विशल हुनाया था जैसी है तो ट्रस से कब्जा अब पता ही अबको कि यहां पर साल साल साभी शेक नहीं हो रहा मूर्तिय ऐसी हो रही है कब कुछ हो रहा है इतना बड़ा विर्सिशर विरान हो जब आवाज उठाई रंग लाती है उसकी बात जानकारी मिली कि अब इज़वारिया 19 नमबर उसके आसपास इसकी सुनवाई है तैसील लाड़ी से इस मंदिर को खुलवाने की बात चलेगी और फिर इसका अब जो वता रही है क्या कौ आने का भी रास्ता नहीं है हकीकत है आज की बाती है अंदर के छोड़ो बाहर ऐसा रास्ता के जंजाल बन गया है इतना बड़िया बड़ा तीरत भी आज बिलकुल हालत खराम में पड़ा है और फिर वहाँ पर इस तरह के अंदर अभिशेक पूजा सब कुछ कुछ कितनी देनियस थी है गनी में ते कि 2550 वेस्ट मोश्टान से पहले ऐसी खुश कबरी मिली कि तीर संग सनक्षी ने आश्वासन दिया अभी जो पोस्त देख रहे हैं उन्होंने इस पोस्त से स्पश कर दिया कि हम इसको अपने ले रहे हैं और इसका जिगनो धार करेंगे बाहर बा अच्छी बात आदिये बहुत दुर्गटनाई हो रही हैं जैन समयात जैन मंदिरों में चोडियों होती है मूर्तियों की चोडियों और आजकल तो जैसे जैन जोईल रोपर ग्रेंड लगा दिया गया है चोडू की नजर वहीं पर है दिल्लिया वालनुजिना सब्सेश वो लैप्टॉप लेके और घर से आ रहे थे, दो बैग जेवरत लेके चब चल रहे थे, तो वह युवा जेन, जो आवुशन करती वेपारी था, उसको गोली मारती थी, फिर अस्पिताल ने मौत, और आब आज दिखा रहे हैं को ये, भरतपुर के बयाना से, मन्नी जेन, भी बाइक पर दो सवार आते हैं, और इनके पास आगे सीने में गोली उतार देते हैं, थड़पते रहते हैं, सड़क पर पढ़ जाते हैं, लोग देखते हैं, और फिने अस्पताल पहुंसते हैं, अस्पताल में जाके दम तोड़ देते हैं, अज जेन समाज के साथ इस तर कि हमारे वेपारी वर्ग साथ यह क्या हो रहा है अब तो जान पर हमले हो रहे हैं और जान बच भी नहीं पा रही है अब बात करें दिल्ली के दिल्ली में जो दुरश्य अब आप देखेंगे 14 नवंबर को बहुत गज़ब की बाते हैं हम प्रिशव्यार की बात करते हैं दस तारीकों महाँ पर पावापुरी की शुरुआत हो रही है क्रित्र मिसना की जारग वापर प्राकर्थ के ओपर एक गोश्टी है बहुत बड़ी उस गोश्टी के अंदर सपष्ट होगा कि आपको मौलम चलगा हिंदी है गुजराती हो मल्याला मुतमील हो पंजाबी हो उर्दो सब की अंदर प्राकर्थ के प्रवेश है यानि प्राकर्थ की सारी प्राकर्थ के लिए उस बात के लिए अनिशन करना है सांके दियां वहां काटोर अनिशन भी चल रहा है तेरा तारी को मोख सब कल्याना का लाडू चलाएंगे हम बसके दिन और फिर यह चौदा के पिछी परतांगे द्रश्य दिखा रहे हैं पो पिछले वर्ष के हैं और जबार तो ऐसी कर दिल्ली के अंदर बोली से पिछी होती है हमेशा जातर अधिकांश लेकिन और इतनी पिछीओं की एक साथ परिवर्दन आदान परदन यानि पुरानी पिछी देंगे गुरुवर नहीं लेंगे पच्छपन के पच्छपन की और खास बात पच्छपन के पच्छपन की पिछी गुरुवर ही देंगे और गुरुवरी पच्छपन को से लेकर उनको आगे देंगे ऐसा द्रश्य जहां धर्म अपर होईन होगा जहां बोली नहीं होगी जहां आपकी भक्ती होगी जहां वातसले होगा धर्मे कितना आप चाहते हो कितने वरत उफव ने भी नी देखा जो आप रिशा वियार में देखेंगे 14 नवंबर को दोपहर एक बज़े से याद रखिएगा कितने कारग्राम हैं दस ग्यारा बारा तेरा चौदा फिर 26 को आई पी स्टेडियम जाना है जब को वह भी याद रखिएगा और फिर 29 को यही पर ही आदी सागर जी हमारे प्रतम तीम थे थे हमारे यहां पर इस समय वर्तमान के अंदर शांती सागर दक्षे शाज़ा शानी और आदी सागर अंक लीकर उनका दिख शादी बास भी रिशा वियार में मनाए जाएगा सुरा सालम ने हाँ 26 नवंबर तेरा को पहली बार मोख्षे लेनाग और दूसरी बार तेरा दुनी 26 हाँ संडे है उस दिन कम से कम दिल्ली वाले लोग कहते हैं संडे हो तो बढ़िया होता है उस दिन फंडे नहीं है उस दिन रेलिजियस दिन है हमारे तीर तंकर महाविट स जी हाँ एक सो आश नी ज्यादा संत होंगे वहाँ पर आचारेश्री सुनिल सागर जी प्रमकुरूप से 55 पिछी है पावन सानित दे बढ़ों से विश्वर सागर जी 22 तक पंच कराण है सुझे कैसे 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 तो रंत आएंगे उस दिन और हाँ मंगल प्रेणा और मार्द सिर्टाण है आचारेश्री प्रग्य सागर जी यहीं नहीं अनेकां सागर जी निर्वह सागर जी सोभाग्य सागर जी सूरत्न सागर जी सवस्पा सगर जी गूरू और वह बहूं एसे अनिक संत हैं जो यहाँ पर आएंगे अतिवीर जी महाराज जो लालमंदरी व्यागर है ऐसे कई संत हैं जो वहाँ पर 108 से जड़ा संतप को मिलेंगे वहाँ पर आना मत भूलिएगा याद रखेगा पर वहाँ के लिये पहले आपने एंट्री के लिए फॉर्म भर लेना क्योंकि वहाँ पर आधार के साथ अपनी एंट्री क्योंकि पास से एंट्री होगी वहाँ पर गज़दव की बात होगी 26 तारीक के साथ हमें यह मोश्च लगा है यह पूरा साल मनाएंगे मार दर्शन जो है समय आचारी श्री प्रग्य सागर जी का है एक एक कारिकर में हमको जुड़ना है चाहे घर घर में पौदे लगाने हो प्रदूशन दिल्ली के आसपा से जरूर भगाना होगा यही नहीं अहीं सरत के बाती हमें भी जंजन अदेश अपने घर पे दोज भी ल देखते हैं यह दोंगर नगरा है तो क्या हुआ और यह 60 किलो ग्राम चांदी का है और पता है खास बात किया अभी तो यह तैयार वड़ा फ्रेम बने का इसा तीन चाहिए में और फिर इसमें नौ छत्र भी लगेंगे चांदी के और साथ में 64 चांदी के चवर भी लगेंगे पता है कितना होगा इसका पता है कितना होगा 60 है 65 70 80 100 100 100 500 से 200 किलो ग्राम वजन का हो जाएगा चवर यह है ना ऐसा आपने आज से पहले है चंदोबा शायद नहीं देखाओ इसलिए एक खा दिखा देंगा आपके प्रतिमा की पारस्प्रभु की अनोकी प्रहस्ट्रूर के ये अतिया शेतर के अंदर ये विराजमान है इसके अंदर बड़ी अजब की मूर्तिकला के बारे में हमारे जितने जैन समझे एथिक शुल्पकला मूर्तलम ने कहीं लिए क्या कलपना होती है यहाँ पर धने इंपनवाती ने जैसे तीर्थ अंकर पास्वना जी को उठाया होगा है है नाची कभी जाएगा दशन करिएगा यहाँ पर बड़ी घजब दोगी प्रतिमा है फिर मिलेंगे आपके साथ अंतिम तीर्थ बाद 15 नमबंबर है अपने तीर्थों की रुपे और एकों 14 रुपे मेन बात ही है कि हमने तीर्थों के लिए अपने अंदर क्या जस्वा पैदा किया है कोई भी तीर्थ है वहां के जानकारी बेजिए वीडियो बेजिए और इसमें शामिली जिए नमबर आप देखी रहे हैं 9910690823 यह टोपी वाला कुछ ऐसी ब मुपे मुपे पी ऐसे अंदर कर दोशब के बात हैं एसे अंदर को झाली जिए झानकारी प्रण है कि आकारी एसे एसे जिने अबर आप जाए तीर में हैं